दो कच्चे आलू और एक कप गेहूँ के आटे से हम बनाएँगे बहुत ही यूनिक और एकदम नया नाश्ता। एक बार आप इसे बना लेंगे ना तो सब घर में तारीफ़ करेंगे और आप खुद हैरान रह जाएँगे कि इतना टेस्टी नाश्ता मिनटों में तैयार कर लेंगे।
हेलो फ्रेंड्स, आपकी कामनी एक बार फिर हाजिर है आपके लिए एकदम नई रेसिपी लेकर के। तो फ्रेंड्स, आप सभी से मेरा निवेदन है कि अगर आपको मेरी वीडियो ज़रा भी पसंद आती हो तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और मेरे वीडियो को एक लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए बिना देरी किए हुए करते हैं फटाफट से शुरू।
तो इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए एक कप गेहूँ का आटा। जी हाँ फ्रेंड्स, कोई हमें बेसन सूजी का यूज़ नहीं करना है और हम एक कप आटे से ही बनाएँगे बहुत ही टेस्टी नाश्ता। और इसमें मैं डाल रही हूँ जीरा। जीरे से टेस्ट अच्छा आता है और हम इसमें थोड़े से मसाले डालेंगे। मसाले में सिर्फ मैं हल्दी डाल रही हूँ और थोड़ी सी लाल मिर्च डालूँगी। आप हल्दी को पूरी तरीके से स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन हल्दी डालने से क्या होता है ना, नाश्ता देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। अब यहाँ पे स्वाद के अनुसार नमक और पानी डाल करके हमें एक बैटर बना लेना है। तो बैटर कैसा बनाना है ये आगे मैं बताऊंगी। तो थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके ही हमें इसका स्मूथ बैटर बनाना है, लम्स वगैरह बिल्कुल ना हो। तो देखिए इस तरीके से गाढ़ा बैटर है, थोड़ा पानी मैं और डालूंगी और बैटर की कंसिस्टेंसी अभी मैं आपको बताती हूँ। तो ये देखिए लम्स फ्री बैटर हमारा तैयार है। तो आटा जो होता है ना उसमें काफ़ी ग्लूटेन होता है, तो थोड़े बहुत जो लम्स रह जाते हैं ना, तो अभी मैं बताती हूँ क्या करना है। तो ये देखिए बैटर की पहले कंसिस्टेंसी समझ लीजिए, क्योंकि पतला हो जाएगा तो दिक्कत हो जाएगी। ये देखिए इस तरीके से पोर कंसिस्टेंसी का हमें बैटर बनाना है, रिबन कंसिस्टेंसी नहीं होनी चाहिए। अब इसे हम कर देंगे कवर और 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। इसमें जो लम्स वगैरह होंगे वो भी ख़त्म हो जाएंगे रेस्ट करने से। तो तब तक के लिए हम इसे रखते हैं साइड में। और यहाँ पे मैं ले रही हूँ दो कच्चे आलू। तो बहुत ही इंस्टेंटली ये नाश्ता बन जाता है, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। अब हमें क्या करना है, आलूओं के चिप्स काट लेने हैं। तो चाकू से जितना हो सके हम महीन चिप्स कट करेंगे। आप चाहें तो यहाँ पे जो चिप्स काटने वाली मशीन होती है ना, उसका भी यूज़ करके चिप्स को कट कर सकते हैं, लेकिन मैं हाथों से ही कट कर रही हूँ। और आलू का साइज़ ज़्यादा बड़ा ना हो तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। अगर बड़े आलू ले लेंगे ना तो फिर ज़्यादा आलू लग नहीं पाएंगे। और इसी तरीके से हमने आलूओं को कट कर लेना है। तो चलिए इन्हें हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में। बहुत ही इजी सिंपल ये नाश्ता है और सिर्फ पाँच मिनट में बन करके तैयार हो भी जाता है। तो लीजिए हमारी तैयारी कंप्लीट है, चलते हैं पैन की ओर। तो यहाँ पे मैंने पैन लिया है, आप तवा ले सकते हैं या फिर जो आयरन का तवा होता है ना रोटी वाला, उसको भी यूज़ कर सकते हैं। नॉन स्टिकी लेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। चलिए फटाफट से थोड़ा सा तेल डाल दिया है मैंने लगभग एक टेबलस्पून के करीब और तेल को हमें फैला लेना है। ज़्यादा तेल मैं यूज़ नहीं करने वाली हूँ, सिर्फ जो है एक टेबलस्पून तेल। अब इस आलू को जिस तरीके से मैं डेकोरेट कर रही हूँ, आपको भी डेकोरेट कर लेना है। तो लीजिए हमने आलू को कर लिया है डेकोरेट। अब ये जो आटा है ना, ये बहुत ही अच्छे से फूल गया है और फटाफट से हमें पहले इसे बीच में डालना है, इसके बाद हमें सेंटर में इस तरीके से घुमाते हुए हाथ को डालना है, यानी आलूओं को हमें इस बैटर से कवर कर देना है। तो बस जहाँ जहाँ आपको लगे खाली है तो वहाँ वहाँ डाल करके फैलाना है। एकदम ज़्यादा भी मत डालिएगा, सिर्फ एक से डेढ़ चमचा ही मैंने यहाँ पे बैटर डाला है, थोड़ा थोड़ा करके ही डाला है। अगर ज़्यादा भर देंगे ना तो फिर मोटा हो जाएगा, खाने में वो टेस्ट नहीं आएगा। हल्का क्रिस्पी और करारा ये बनना चाहिए। अब हम इसे कर देंगे लिड से कवर और दो से तीन मिनट के लिए छोड़ देंगे। तो लीजिए दो से तीन मिनट हो गए हैं और आप देख सकते हैं ये नीचे से पक गया है और जब हम इस तरीके से स्टर कर रहे हैं तो ये हिल भी रहा है। फटाफट से इस टेस्टी से नाश्ते को पलट लेते हैं। ये देखिए, वाओ, देख सकते हैं फ्रेंड्स कितना बढ़िया हमारा नाश्ता पक गया है। और इसे हम दूसरी तरफ से भी सिकने के लिए छोड़ देते हैं। तो इसमें हम कर देंगे थोड़ी सी धनिया से डेकोरेट। आप चाहें तो यहाँ पे क्या कर सकते हैं ना, चिली फ्लेक्स भी स्प्रिंकल कर सकते हैं, लेकिन ये मैं प्लेन बना रही हूँ जो कि मेरे बच्चों को बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। और एक आलू जो चिपका था वो छूट गया है पलटने में, तो कोई भी दिक्कत नहीं है। जब हम इसे निकालेंगे ना तो वो भी चिपका देंगे, वो नीचे है, इसके नीचे रह गया है पैन के। तो लीजिए दूसरी तरफ से भी सिक गया है और फटाफट से अब हम एक प्लेट ले लेते हैं और इस नाश्ते को हम निकालेंगे। बहुत इजीली ये निकल भी जाता है। ये देखिए जो आलू छूट गया था ना वो भी अच्छे से सिक गया है। फटाफट से उसी जगह पे रख देंगे और जगह ये बना लेते हैं आलू, तो कोई भी दिक्कत नहीं, एक आधे निकल भी जाए कोई भी परेशानी की बात इसमें नहीं है। नीचे से भी बढ़िया से पक गया, ऊपर से भी बहुत ही अच्छे से ये पक गया है। तो फ्रेंड्स इसी तरीके से हम अपने सारा नाश्ता बना करके तैयार करेंगे, जो कि बच्चों को देखने में बहुत बहुत पसंद आएगा। इतना खुश हो जाएंगे ना बच्चे जब इस तरीके से देखेंगे कि आलू के चिप्स पराठे पे चिपके हुए हैं, तो आप सोचिए कितने खुश हो जाएंगे। तो ये जो नाश्ता है ना, ये मैं बच्चों के लिए ही बना रही हूँ ताकि बच्चे इसे एंजॉय करके खाएं और देख करके खुश हो जाएं। तो चलिए फिर से मैंने क्या किया है, एक कप सॉरी एक चम्मच जो है मैंने तेल डाला है, आलूओं को इस तरीके से सजा दिया है। ऊपर से ये आटा हमें जो है इस तरीके से डाल देना है और इन आलूओं को कर देना है कवर। अगर बड़े बना रहे हैं ना अपने लिए तो यहाँ पे क्या कर सकते हैं, थोड़े से प्याज बारीक काट करके, धनिया वगैरह भी इस पर स्प्रिंकल कर सकते हैं, वो भी बहुत ही टेस्टी लगेगा। मैंने एक नाश्ता और बनाया है, आप वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, पूरा वॉच कीजिएगा, मैं दूसरा तरीका भी आपको बताती हूँ। तो चलिए कवर कर देंगे और इसे हम दो से तीन मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे। बहुत ही इंस्टेंटली ये बन करके तैयार होता है। और ये देखिए बहुत ही बढ़िया से हिल रहा है और अब हम इसे पलट लेते हैं। तो बस जेंटली यानी सॉफ्टली हमें इसे पलट लेना है। वाह देखिए बिल्कुल भी एक भी आलू नहीं निकला है। और फटाफट से इसे डेकोरेट कर देते हैं ताकि दिखने में ये बहुत ही सुंदर दिखाई दे। तो चलिए फटाफट से इसे हम दूसरी तरफ से भी सीखने के लिए छोड़ देते हैं। और लीजिए ये नीचे से सिक गया है, लेकिन ऊपर से मुझे हल्का थोड़ा कलर इसका ज़्यादा लाइट लग रहा है, तो मैं वापस से इसे पैन में डालूंगी ताकि आगे से जो आलू वाइट वाइट दिख रहे हैं ना, उनमें हल्का सा गोल्डन कलर आ जाए। जब हम पकाते हैं ना आलूओं को तो ढक करके तो आलू अच्छे से पक जाते हैं, लेकिन हल्का सा कलर आ जाएगा ना तो खाने और देखने में बहुत ही क्रिस्पी क्रंची लगेगा। तो लीजिए मैंने दूसरी तरफ से भी इसे अलट पलट करते हुए पका लिया। बहुत ही प्यारा कलर आ गया है, आप देख सकते हैं। ये देखिए तो आलू हमारे पतले मैंने काटे थे ना, इसीलिए मैंने कहा था पतले ही काटना ताकि आराम से पक जाए। तो चलिए एक तरीके का नाश्ता है, चलिए दूसरे तरीके का नाश्ता भी मैं आपको बता सकती हूँ जो कि मैंने अपने लिए स्पेशली बनाया है। तो यहाँ पे हम एक से डेढ़ चम्मच तेल डाल देंगे और ये जो आटा है इसे हम फटाफट से पैन में फैलाएंगे। तो आप टेंशन मत लीजिएगा कि ये फैलेगा नहीं, बहुत आराम से फैलता है। पैन आप देख सकते हैं काफ़ी गर्म है, लेकिन फिर भी ये जो है फैल रहा है, लेकिन फ्लेम को लो कर देंगे और अच्छे से हमें इसे फैलाते बन जाएगा। तो ले लीजिए हमने इसे बढ़िया से फैला दिया है और अब मैं इसके ऊपर लगा दूंगी गोल गोल मैंने अनियंस काट करके रखे थे ना, उन्हें हम इसमें लगा देंगे। तो जो पहला नाश्ता था उसमें आलू को हमने तेल में पहले सजाया था, उसके बाद ऊपर से बैटर डाला था। इस नाश्ते में क्या है, पहले हमें बैटर डालना है, बाद में हमें सब्जियों को सजाना है। तो लीजिए आलू सजा दिए, थोड़ी सी हरी मिर्च सजा दी है और इससे ये नाश्ता देखने में बहुत खूबसूरत लगता है। साथ में ये बड़ों के लिए है जो कि प्याज, हरी मिर्च, धनिया वगैरह खा सकते हैं। बहुत ही तीखा चटपटा बनाना हो तो मेरी तरह इस तरीके से हरी मिर्च, हरी धनिया और थोड़ी सी मैं इसमें लाल मिर्च भी स्प्रिंकल करूंगी। आप चाहें तो कुटी हुई लाल मिर्च यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, यानी चिली फ्लेक्स, और भी आप वेजीज यहाँ पे शिमला मिर्च, गाजर जो भी लगाना चाहें इजीली लग जाती हैं, बिल्कुल भी ये निकलेंगी नहीं। कवर कर देंगे वापस से दो से तीन मिनट के लिए।
और दो से तीन मिनट के बाद आप देख सकते हैं कितना ड्राई ऊपर से ये हो जाता है और बहुत इजीली पलट भी जाता है। देख सकते हैं फ्रेंड्स, बिल्कुल मिनटों में ये चटपटा सा नाश्ता बना बना करके आप भी तैयार करेंगे, जो कि बच्चे बड़े सभी को बहुत पसंद आएगा। तो लीजिए, बातों बातों में हमारे दो तरीके के नाश्ते बिल्कुल हो गए हैं बनके तैयार। तो फ्रेंड्स, आपसे मेरी प्यारी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ आप लाइक ज़रूर कीजिएगा। मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर वीडियो अच्छा नहीं लग रहा है तो आप डिसलाइक भी कर सकते हैं, लेकिन कर ज़रूर दीजिएगा, जिससे हमें ये पता चल जाता है कि मेरा वीडियो आपको कैसा लग रहा है। मैं आपके लिए और ज़्यादा मेहनत करूँ और आप recipe में मुझसे क्या बनवाना चाहते हैं वो भी मुझे कमेंट्स करके बताना मत भूलिएगा। तो मैं कोशिश करूँगी कि आपकी डिमांड भी पूरी कर सकूँ। तो देखिए भाई, देखने में कितना सुंदर ये हमारा नाश्ता बन करके तैयार हुआ है। लग रहा है ना देखने में बिल्कुल यूनिक। इस तरीके का नाश्ता कभी आपने ट्राई नहीं किया होगा, मुझे पूर्णतः विश्वास है। और अगर बनाया है तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। और ये नाश्ता भी देखिए बहुत ही फ्लेवरफुल है, अपने में ही यहाँ पे प्याज का फ्लेवर, हरी मिर्च, धनिया, आलू, सभी चीज़ों का फ्लेवर है। ये स्पेशली किड्स का नाश्ता है, जो कि बच्चे सब्जियाँ खाने में आनाकानी करते हैं। इस तरीके से आप बच्चों को बना करके दीजिए। बच्चे काउंट करेंगे ना chips one two three, enjoy करके उन्हें आप काउंटिंग भी सिखा सकते हैं और ये हेल्दी सा नाश्ता भी जो है खिला सकते हैं। बहुत ही सिंपल है, इसमें कुछ भी मैंने फालतू का नहीं ऐड किया है। और इस तरीके से फोल्ड करके आप उन्हें लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। तो बहुत ही बढ़िया ये नाश्ता बन करके तैयार है। फ्रेंड्स, मुझे पता है आपको वीडियो ज़रूर अच्छा लग रहा होगा और अच्छा लग रहा हो तो मैं बार बार कह रही हूँ, प्लीज़ मुझे सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, ये नाश्ता है ना कितना यूनिक और आलू बिल्कुल डेफिनेटली पक जाते हैं स्टीम के अंदर। तो आपको जो भी नाश्ता पसंद हो आप एक बार मेरे कहने से ट्राई ज़रूर कीजिएगा। गारंटी से कहती हूँ, आप जब एक बार बना लेंगे ना तो हमेशा यही नाश्ता बना करके खाना पसंद करेंगे। और बच्चे तो हमेशा आपसे यही कहेंगे, मम्मा वो जो चिप्स वाला पराठा बनाया था ना वो ही बना के दो। तब आपको जो खुशी होगी ना, क्योंकि बच्चे जब खाते हैं तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो चलिए इस तरीके से टिफ़िन में आप खुद भी ले जा सकते हैं। ये वाला नाश्ता बना करके बहुत इजीली फोल्ड भी ये हो जाता है। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नई recipe के साथ। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।